भारत की आबादी के बारे में एक अध्यन दल की जांच रिपोर्ट बहुत चौकाने बनी है। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में मुसल्मानों की आबादी 43.15 प्रतीशत बढ़ी है। इस प्रतीशत के अंदर बंगला देश्ट और रोहिंग्या गुसपैटी ये शामिल नहीं है। इसमें मुसलिम समाज का वहवर्ग भी शामिल नहीं है जो अपने आपको जनगणना जैसी गतिविधियों से दूर रखता है। इन सब को अगर मिला दिया जाए तो यह वृद्धी पूरे देश के लिए चिंता जनक है। और ये और भी ज़ादा चिंता बढ़ा देती है जब हम यह देखते हैं कि हिंदूओं की आबादी घट रही है। हिंदूओं के आबादी 8 प्रतिशत बढ़ी और मुसलिम समाज की आबादी 44 प्रतिशत से जादा बढ़ी। दोनों में यदि तुलना करते हैं तो परिस्तिती की गंभीरता ध्यान में आती है। मुस्लिम समाज की बढ़ती हुई संख्या उनमें आक्रामकता निर्मान कर रही है।